हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कल के मार्केट में क्या सिनेरियो बन सकते हैं। कुछ बड़ी-बड़ी अपडेट्स हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूं। यहां पे मैं आपको बताने वाला हूं यूक्रेन और रसिया के जो वॉर की लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है, F I S D I S का इन्वेस्टमेंट कितना है। जैसे कि आपको पता ही है कि कॉन्टिन्यूसली मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी बनी हुई है, कोई भी स्टॉक समझ नहीं आ रहा है कि किस में निवेश करना चाहिए किस में नहीं। तो उस पर भी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो संजीव भसीन की तरफ से एक बड़ी रिपोर्ट आई है। उन्होंने यहाँ पे कुछ स्टॉक्स की रिकमेंडेशन के साथ-साथ ओवरऑल मार्केट पर भी अपडेट दी है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ और उससे आपको काफ़ी हद तक हेल्प हो सकती है। तो वीडियो को बिना स्किप करे पूरा जरूर देखिए, आपको एक एक चीज़ की क्लैरिटी मिल जाएगी। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर दो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको संजीव भसीन जी की तरफ से क्या व्यू पॉइंट निकल के आ रहा है वो बता देता हूँ। रिपोर्ट आपके सामने यहाँ पर देखने को मिल रही है। इन्होंने बोला है कि क्वालिटी शेयर्स में ही पैसे लगाएं इस टाइम पे। मार्केट एक्सपर्ट संजीव भसीन ने निवेशकों को चिंता ना लेने की सलाह दी है और बताया है कि ये समय भारतीय बाजारों के लिए अच्छा है। निवेशकों को बाजार में खरीदारी करने का अच्छा मौका है। हालांकि निवेशकों को क्वालिटी शेयर में पैसे लगाने की जरूरत है। तो ओवरऑल अगर मैं इस पूरे सिनेरियो को समराइज करूं तो संजीव भसीन जी ने कहा है कि ये जो गिरावट है ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ऐसे स्टॉक्स में निवेश करने की जो आप कंसीडर नहीं कर पाते थे ओवर वैल्यूएशन की वजह से, जैसे कि Infosys, Wipro, TCS, HUL, HCL, कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं, रिलायंस इंडस्ट्रीज। तो इनमें आप उस टाइम पे पैसे नहीं लगा पाते थे क्योंकि आपको लगता था कि शेयर्स बहुत ज़्यादा हायर प्राइस पर अवेलेबल है। लेकिन ये जो गिरावट आ रही है इसमें हर एक डिप में आप इन स्टॉक्स में, ब्लू चिप स्टॉक्स में अपना एलोकेशन इंक्रीज कर सकते हो। जैसे कि संजीव भसीन ने भी बताया है कि केवल क्वालिटी स्टॉक्स में निवेश करें, पेनी स्टॉक्स वगैरह से अभी थोड़ा सा बचकर चलें क्योंकि वहां पे लॉस होने के चांसेस ज़्यादा हैं। अब उनकी तरफ से कुछ रिकमेंडेशंस भी हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूं। संजीव भसीन ने इन शेयर में खरीदारी की सलाह दी है। कोल इंडिया, जिसका जो करंट मार्केट प्राइस 160 के आसपास चल रहा है, 170 रुपए का यहाँ पे टारगेट है और ये बहुत ज़्यादा शॉर्टर पीरियड ऑफ टर्म के लिए है। ऐसा नहीं है कि 3 महीने 6 महीने, ऐसा नहीं है। तो ये बहुत ज़्यादा शॉर्टर पीरियड ऑफ टर्म के लिए है। 160 वाला 170 का टारगेट है, 156 का स्टॉप लॉस अगर आप लगा सकते हो, अगर आपको लगता है कि ये इससे ज़्यादा मैं लॉस अफोर्ड नहीं कर सकता। सेकंड जो यहाँ से सिनेरियो निकल के आ रहा है, सेकंड रिकमेंडेशन निकल के आ रही है आई ई एक्स की। करंट मार्केट प्राइस 211 का है, टारगेट 220 का है, 204 का यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगाने की सलाह दी है संजीव भसीन ने। तो ये तो होगी कि आपको किन स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, केवल क्वालिटी स्टॉक्स में। दो रिकमेंडेशन अगर आप संजीव भसीन को फॉलो करते हो तो आप लगा सकते हो। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आखिर एफ I Is और डी I S का डेटा क्या निकल के आ रहा है।
यहाँ पे आप देखो 14 फरवरी से अभी तक का डेटा मैं आपको दिखा रहा हूँ, 18 फेब तक का। यहाँ पे आप देखोगे 14 फरवरी को एफ I I ने थोड़ा सा अपना निवेश इंक्रीज किया था 46.64, ये करोड़ में आपके अमाउंट यानी कि मिलियन यूएस मिलियन डॉलर में आपको देखने को मिल रहा है। तो 46.64 के आसपास का पॉजिटिव इनफ्लो था। उसके बाद से आउटफ्लो ही देखने को मिल रहा है। चाहे हम 15 फरवरी की बात करें 416 के आसपास, 16 फरवरी की बात करें एक सौ तिरासी यानी कि 183 के आसपास, सेवनटीन्थ के बारे में बात करें 48 के आसपास और एटीन्थ के बारे में बात करें 94 के आसपास का आउटफ्लो ही देखने को मिल रहा है। यानी कि एफ I S जो है वो यहाँ से यानी कि इंडियन मार्केट से पैसा निकाल रहे हैं कॉन्टीन्यूअसली। लेकिन एक टाइम पे ये आके आपको फ्लो रुकने वाला है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ ऐसे सिनेरियोज भी हैं जो कि काफ़ी हद तक चेंज हो सकते हैं। ये तो मैंने आपको डेटा दिखाया एफ I I का यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का। अब हम डी I S यानी कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के बारे में बात करें तो कहानी बिल्कुल अलग निकल के आती है। 14 फरवरी से 18 का इनका भी डेटा है। यहाँ पे आप देखो इन्होंने केवल निवेश ही निवेश किया है। 2170 पॉइंट्स का निवेश 14 फेब को, 4411 का निवेश 15 फेब को, 1180 का निवेश 16, 901 17 और 1929 यानी कि 1929 के आसपास 18 फेब को निवेश किया है डी I Is ने। तो दोनों की कहानी बिल्कुल उल्टी है। एफ I S को अभी यूएस मार्केट थोड़ा सा अट्रैक्टिव लग रहा है क्योंकि वहां से यूएस फेड जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है शायद इंक्रीज कर दे, इसलिए वो अभी से ही वहां पे एंट्री ले रहे हैं। लेकिन अगर डी I S देखोगे तो उनको इंडियन मार्केट ही सबसे सही लग रहा है और जो कि लगना भी चाहिए क्योंकि अपॉर्चुनिटी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। अब हम यहाँ पे अपने मेजर मुद्दे पे बात कर लेते हैं जो रसिया यूक्रेन का मैटर चल रहा है उस पर आखिर क्या सिनेरियो है। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है what to know about the crisis with the Russia, यानी कि एक्चुअली क्या सिनेरियो है वो हम यहाँ पे अगर देखें, here is how the country ended up at the centre of global crisis. आगे हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आपको रिपोर्ट पूरी सी देखने को मिल रही है। Ukraine is the largest country in the Europe if one takes out Russia, यानी कि अगर आप देखोगे तो पूरे यूरोप में यूक्रेन लार्जेस्ट कंट्री में से एक नजर आती है, which spread over the Asia as well, यानी कि अगर आप देखोगे तो एशिया तक भी आपको इसका स्प्रेड देखने को मिलता है। Russia under the Putin has its eye on the Ukraine having already annexed Crimea in the 2014, यानी कि अगर आप देखोगे तो यूक्रेन एक बहुत अच्छी कंट्री है जहां से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं ट्रेड में, यानी कि माल को एक तरफ से दूसरी तरफ पहुंचाने में, तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का भी रास्ता बहुत ज़्यादा सही हो जाता है। तो रसिया की भी आंखें उसी पर्टिकुलर कंट्री पर बनी हुई है कि एक बारी अगर यहाँ पे कब्जा हो जाता है तो उनसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कोई भी प्लेयर देखने को नहीं मिलेगा। अभी डेफिनेटली रशिया की तरफ से जस्ट यही बातें निकल के आ रही हैं कि वॉर हो जाएगा, बॉर्डर पे ऑलरेडी आर्म्स या ट्रूप्स देखने को मिल रहे हैं, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो जब तक वॉर नहीं होगा तब तक बहुत बड़ी गिरावट देखने को नहीं मिलेगी, तब तक आप इजीली इसमें पोजीशंस बना सकते हो। स्टॉक्स मैंने आपको बताए हैं, संजीव भसीन जी की तरफ से भी आपको स्टॉक्स की रिकमेंडेशन है, वो भी आप देख सकते हो। बाकी आज के मार्केट सिनेरियो पर अगर हम बात करें तो यहाँ पे आज जो टॉप गेनर्स थे उसमें आपको विप्रो 1.48% का पॉजिटिव मूवमेंट, इन्फोसिस 1.39% का पॉजिटिव मूवमेंट, श्री सीमेंट 1.35% का upside movement, power grid corporation 1.25, ICICI bank 0.74। और वहीं अगर हम बात करें लूजर्स के बारे में तो 3.65 का मैक्सिमम जो लॉस हुआ है वो आपको कोल इंडिया में देखने को मिल रहा है, 3.32 हिंडाल्को, 2.87 यूपीएल, ओएनजीसी 2.68, अदानी पोर्ट्स 2.25। तो ओवरऑल अगर आप यहाँ पे देखो तो अगर यहाँ पे क्वालिटी स्टॉक्स जो आपको मिल रहे हैं उसमें धीरे-धीरे करके एलोकेशन आप करते जाओगे तो जब ये सिचुएशन सारी नॉर्मल हो जाएगी तो आपका पोर्टफोलियो एक बेहतरीन स्टॉक्स के साथ बिल्डअप हो जाएगा और उस टाइम पे आपको पेनी स्टॉक्स या फिर कुछ ऐसे स्टॉक्स जो एक दिन में पैसा डबल या फिर एक दिन में पैसा आधा कर रहे हैं, ऐसी जगह जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इन सारी चीज़ों को माइंड में रखते हुए कल पोजीशन बना सकते हो। कल हो सकता है मार्केट आपको एट पार पे ही देखने को मिले, कोई बहुत बड़ी तेजी के संकेत कहीं से भी दिखाई नहीं दे रहे हैं, तो उस अकॉर्डिंग ही अपनी पोजीशन यहाँ पे बनाएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।